सभी को नमस्कार, कैसे हैं आप लोग और आप लोगों की दिवाली कैसी रही? कमेंट्स में ज़रूर बताएं मुझे। दिवाली के बाद इंडिया के अधिकतर जगहों में ठंड का मौसम रहता है और Oil Filled Radiator या Oil Filled Heater आपके लिए एक परफेक्ट चॉइस हो सकती हैं। एक मैंने अपने घर पे भी इस्तेमाल करके देखा, उसके बाद ही ये वीडियो आपके लिए लाया हूँ ताकि पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दे पाऊँ और अपना एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर कर पाऊँ। मेरी ड्यूटी है अपनी कमिटमेंट के हिसाब से आपको Oil Filled Heater के बारे में सारी जानकारी देना और इसकी वर्किंग दिखाना, और लास्ट में आपको खुद डिसाइड करना है कि ये आपके लिए सही रहेगा या फिर नहीं। मेरे पास इस समय मॉर्फी रिचर्ड्स का O F R eleven F India का online best selling oil filled radiator है। इसका लोएस्ट प्राइस का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और कुछ दूसरे मेरे फेवरेट Oil Filled Heater के भी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे लोएस्ट प्राइसेस के। चलिए आपको इसके बारे में बताना शुरू करता हूँ। ऑयल फिल्ड हीटर्स अक्सर सिर्फ डोमेस्टिक यूज़ में इस्तेमाल होते हैं, ऑयल इसमें बर्न नहीं होता, इस बात को जान लें। तो ऑयल, इसका रीज़न सिंपल सा है कि इसके अंदर जो ऑयल इस्तेमाल होता है उसका बॉइलिंग टेम्परेचर काफ़ी हाई रहता है, इसलिए वो बॉयल नहीं होता हाई टेम्परेचर्स पे भी। तो ये कम्प्लीटली सेफ़ है, आप इसको बंद कमरे में भी चला सकते हो, ऑक्सीजन लेवल कम नहीं होगा, सफोकेशन आपको फील नहीं होगी बंद कमरे में भी। और इसके अंदर ऑयल को रिफिल नहीं करना पड़ता, जैसा कि बहुत लोग मुझसे पूछते हैं। हर एक डिज़ाइन में आपको ये कॉलम या फिन्स देखेंगे जो मेटल के बने हैं। इसके नीचे जो है अक्सर हीटिंग एलिमेंट लगा रहता है और ये फिन्स आप देख रहे हैं। तो जितने ज़्यादा फिन्स होंगे उतने ज़्यादा एफिशिएंट और फास्ट हीटिंग आपको मिलेगी। थिन या पतले होने की वजह से हीट बराबर को निकलती है इसके अंदर से, और टेम्परेचर, जो सरफेस का टेम्परेचर है, इसके ऊपर का जो टेम्परेचर है वो कम रहता है, पर हीट इसमें से जो है एक्सपेल होती है, जैसे आपने एलईडी के हीट सिंक्स में भी देखा होगा। अब जैसे जैसे एयर इसमें मूव होती है और वो हीट अप होके बाहर निकलती है, इस तरीके से ये ऑपरेट होता है Oil Filled Heater. एक चीज़ इसमें जो इसका कॉन या फिर ड्रॉबैक कह सकते हैं वो ये है कि इसके अंदर जो हीटिंग का टाइम है वो करीबन 10 से 15 मिनट रहता है। तो किसी carbon fibre heater, quartz heater की तरह एकदम हीटिंग नहीं देता, 10-15 मिनट का समय लेता है। अगर हम दूसरी कंट्रीज़ की बात करें जैसे यूएस वगैरह की, तो वहाँ पे ये बहुत कॉमनली इस्तेमाल होता है और अब इंडिया में भी ये बहुत यूज़ होने लगा है।
आ, इन सब चीज़ों से आपको जो मैंने बातें अभी बताई है उससे आपको इसकी थोड़ी वर्किंग समझ आ गई होगी ऑयल फिल्ड हीटर्स की किस हिसाब से रहती है। आ, बाकी इसके बाय लिंक्स वगैरह जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। अब कुछ इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं। तो अब पीटीसी फ़ैन हीटर सब में लगा हुआ आ रहा है, जितने भी ऑयल फिल्ड हीटर्स है, इससे जो है हीटिंग प्रोसेस थोड़ा फास्ट हो जाता है, एफिशिएंट हो जाता है। कैस्टर फील्ड्स आप इसके नीचे देखेंगे तो लगे रहते हैं, ये बहुत ज़रूरी है इसको मूव करने के लिए क्योंकि इनका जो वज़न है ना बहुत भारी होता है, दस किलो से ज़्यादा रहता है। ऑयल फिल्ड हीटर्स जो है थर्मोस्टेट के साथ आते हैं, तो auto on auto off cut off इसके साथ इसके अंदर रहता है। ये feature mostly oil filled heaters में ही आपको मिलता है। एडजस्टेबल थर्मो थर्मोस्टेट के आप कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं टेम्परेचर्स को अपने हिसाब से। एक बात जो जानने वाली है, जैसे अगर आप इसकी पावर सेटिंग को चेंज करेंगे, जैसे 500 वाट पे चलाएंगे, 1000 वाट पे चलाएंगे, पावर सेलेक्टर को 500 वाट पे किया हुआ है तो उसको उतने ही थर्मोस्टेट की रीडिंग में जाने में डबल समय लगेगा एज़ कंपेयर टू अगर आप उसको 1000 वाट की पावर सेटिंग पे चलाते हैं। तो ये एक पावर सेटिंग का इसमें ये फीचर रहता है। आप इसको जैसे इसके अंदर चार आपको दे रखे हैं, उस तरीके से तीन पावर सिलेक्टर की सेटिंग या फिर चार इस तरीके से आपको मिलती है। अब कई हीटर्स में ऑसिलेटिंग फीचर भी आ गया है, तो ये मूव करेगा, और एंटी डस्ट फीचर्स भी रहते हैं जिससे आपको कोने-कोने में बराबर हीटिंग मिलती है और डस्ट भी नहीं लगता। ये एक अच्छा फीचर है क्योंकि इन्हें साफ रखना बड़ा मुश्किल हो सकता है। जैसे आप देखें कि इसके फिन्स को अंदर तक क्लीन करना ये बड़ा मुश्किल हो सकता है। अगर इसकी लाइफ की बात करें तो 10-15 साल तो ये आराम से चलते हैं, कोई इसमें ज़्यादा ऐसी परेशानी नहीं आती है। और आजकल ये डिजिटल डिस्प्ले के साथ भी आ रहे हैं, साथ ही सा, सामने इसके एक ब्लोअर भी लगा रहता है एक्स्ट्रा हीटिंग के लिए थोड़ा, तो ये ब्लोअर वाला आप सेलेक्ट करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो अगर अभी तक हमने इसके सारे प्रोस की बात करी है तो थोड़े बहुत इसके कॉन्स भी देख लेते हैं। उससे पहले मैं एक पिक आपको दिखाता हूँ जहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑयल फिल्ड हीटर के अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट्स लगे रहते हैं, वो आप इसके अंदर से सामने लेबल से आप पढ़ सकते हैं। कुछ कॉन्स जो इसके हैं, दो तीन ही कॉन्स है, ज़्यादा नहीं है। जैसे एक हाई कॉस्ट इसका रहता है, अगर इसका प्राइस की बात करें तो दूसरे स्पेस हीटर से कॉस्टली है, काफ़ी ज़्यादा टाइम लेता है हीटअप होने में। उसके अलावा ये काफ़ी ज़्यादा भारी है, वेट इसका बहुत ज़्यादा है, दस किलो पंद्रह किलो इस तरीके से आता है। नेक्स्ट एक जो इम्पोर्टेंट कंसर्न रहता है हीटर्स के बारे में वो है Safety. तो Safety के ऊपर, रूम हीटर्स की Safety के ऊपर एक अलग से वीडियो बना रखी है, तो वो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। अब अगर ऑयल फिल्ड हीटर्स की Safety की बात करें तो इनका सरफेस टेम्परेचर, पहले ही बताया था, इसका जो सरफेस टेम्परेचर है वो बहुत ही कम रहता है, तो इसे आप टच भी करेंगे तो आपका जो हाथ है मेरे ख्याल से नहीं जलेगा, और बेबीज़ के अराउंड, चिल्ड्रंस के अराउंड ये सेफ़ है।
बाकी इसमें टिल्ट सेंसर लगा रहता है, तो अगर ये थोड़ा सा ऐसे एक तरफ को टिल्ट होगा तो ये ऑटो कट ऑफ हो जाएगा। और इसके अंदर आप कपड़े ना ही सुखाएं तो अच्छा है, जो काफ़ी इंडियंस में देखा गया है, क्योंकि अपने में जो इंडियंस में है एक जुगाड़ वाली चीज़ जो है उसमें इंडियंस आगे रहते हैं। उसके अलावा तीन फीट की दूरी तक इसके अगर कुछ ना ही रखे तो अच्छा रहेगा। एक रेडियस तीन फीट के रेडियस में इसके कुछ ना ही रखे तो बेटर है। इंडिया में अगर इसके प्राइस की बात करें तो पाँच या छः हज़ार से इसका प्राइस जो है शुरू होता है। अगर कोई बिजनेस है तो आप एटीन परसेंट जी एस टी का बेनिफिट ले सकते हो अमेज़ॉन बिजनेस से, तो वो भी एक चीज़ आपके लिए है। उसके अलावा अगर इसके Energy consumption की बात करें तो ये पाँच सौ वाट से लेकर तीन हज़ार वाट तक की रेटिंग वाले ऑयल फिल्ड हीटर्स आपको मार्केट में मिलते हैं। अब आपको काफ़ी जानकारी मिल गई होगी। आ, कुछ ब्रांड्स के हीटर्स भी आपको मैं इस वीडियो में डाल देता हूँ जो आप देख सकते हैं, कंसिडर कर सकते हैं। मेरे हिसाब से जो अच्छे ब्रांड्स हैं ऑयल फिल्ड हीटर्स के वो है De'Longhi, Morphy Richards, Havells, Usha और बजाज। बजाज इसके जो लोएस्ट प्राइस के लिंक्स है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, तो इन ब्रांड्स के तो आप ऑयल फिल्ड हीटर्स आग बंद करके ले सकते हो अपने हिसाब से। बाकी अगर और कोई डाउट आ रहा है या अभी भी कंफ्यूजन है कि आपको कौन सा ऑयल फिल्ड हीटर चूज़ करना चाहिए तो कमेंट्स में आप मुझसे पूछिए या व्हाट्सएप भी मुझे कर सकते हो। मेरा व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आ, अगर आप नोएडा में रहते हैं या उसके आसपास रहते हैं तो हमारे स्टोर को विज़िट कीजिए, हमसे और ज़्यादा इसके बारे में जानकारी लीजिए या फिर हम हमारे स्टोर से भी आप आके इसको बाय कर सकते हैं। लास्टली मैं ये कहूँगा कि अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए और I will see you in the next video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।